Hey hello students, welcome back to my new video. So friends, आज से हम NCERT Class10 का एक एक चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं सीरियल वाइज। तो ये जो चैप्टर पढ़ने वाले हैं ये NCERTClass10 का फर्स्ट चैप्टर है, ठीक है। इसका नाम है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, chemical reaction and equation. So friends, इस चैप्टर को पढ़ने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक जानकारी देना चाहूँगा कि विज्ञान का परिभाषा क्या होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, सिंपली मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, विज्ञान शब्द वी प्लस ज्ञान शब्द से मिलकर बना है, जिसका अर्थ होता है विशिष्ट ज्ञान। वास्तव में प्राकृतिक घटनाओं का अध्ययन करना तथा उसमें आपस में संबंध ज्ञात करना ही विज्ञान कहलाता है। और विज्ञान के जनक गैलीलियो गैलीली को विज्ञान के जनक कहा जाता है, इन जिनका जन्म 15 फरवरी 1564 ईस्वी में हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थे विज्ञान की कुछ परिभाषाएं और इनके जनक के बारे में। इस चैप्टर से चैप्टर को पढ़ने से पहले आपको पीरियोडिक टेबल की एलिमेंट्स और उनके परमाणु भार, परमाणु क्रमांक, ठीक है, उनको याद होना चाहिए। कम से कम मिनिमम से मिनिमम आपको कम से कम 30 तत्वों के नाम और उसके परमाणु भार और परमाणु क्रमांक और उनके सिंबल्स किससे डिनोट करते हैं, जैसे कि सोडियम हो गया, Na, सोडियम को Na से डिनोट करते हैं, हाइड्रोजन, हीलियम, ये जितने भी सारे तत्व हैं इन सभी के सिंबल्स याद होना चाहिए, इनके परमाणु क्रमांक और परमाणु भार, ठीक है, इस चैप्टर को पढ़ने से पहले। तो, तो चलिए चैप्टर को शुरू करते हैं। अगर आपने पढ़ा नहीं होगा तो आप याद कर लीजिए। तो चलिए इस चैप्टर को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने ऐड किया है, हमारे चारों ओर सदैव अनेक परिवर्तन घटित होते रहते हैं। इनमें से कुछ परिवर्तन केवल पदार्थ की भौतिक अवस्था, आकार एवं भौतिक गुणों में परिवर्तन करते हैं, परंतु उनमें कुछ रासायनिक अपघटन एवं गुणों आदि पर कोई प्रभाव नहीं डालते हैं, ठीक है। तो ऐसे परिवर्तन भौतिक परिवर्तन कहलाते हैं, जैसे कि बर्फ का गलना, जल का जमना, जल का वाष्पीकरण। हम लोग जानते हैं, हम ज़्यादातर अपने भौतिक जीवन में हमने जल को हमने द्रव अवस्था में देखा है, लिक्विड स्टेट में मैंने हमने देखा होता है बर्फ, जल को, ठीक है। तो लिक्विड स्टेट में जल को देखते हैं हम, तो उसको सॉलिड में करने के लिए हम उसे क्या करते हैं, उसे फ्रिज में उसको जमाते हैं, जिससे बर्फ़ बनता है। अब बर्फ़ भी गलता है, ठीक है। और जल का वाष्पीकरण कैसे होता है, जैसे कि अधिक वातावरण में जब टेम्परेचर बढ़ता है, गर्मियाँ एक दिन आता है, तो क्या होता है, हमारी नदियाँ तालाबें सूख जाती है। तो कैसे होता है, वो सब जल का वाष्पीकरण होता है। जल होता है वो गर्म होकर वाष्प में परिवर्तित हो जाता है और ये बादल की ओर उड़ जाता है। जब गर्म हल्का होता है, जब वाष्प, तो आसमान की ओर उड़ जाते हैं। तो यही होता है जल का वाष्पीकरण, ठीक है। आगे इस चैप्टर, इस टॉपिक पे हम डीप से इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो आइए चल आगे चलते हैं। जबकि जबकि कुछ परिवर्तन ऐसे होते हैं जो पदार्थ के रासायनिक संगठन एवं गुणों को भी परिवर्तित कर, कर देते हैं, ऐसे परिवर्तन को रासायनिक परिवर्तन कहते हैं, ठीक है। तो जे कुछ ऐसे भी परिवर्तन होते हैं हमारे वातावरण में जैसे रासायनिक संगठन एवं गुणों भी भौतिक परिवर्तन, जैसे कि हम लोग देखते हैं लोहे पर जंग लगना, ये क्या होता है, ये हमारा रासायनिक परिवर्तन होता है। जो पीतल होता है उन पर भी हरा रंग का एक पदार्थ चढ़ जाता है, परत चढ़ जाती है। तो ये हमारे कुछ रासायनिक परिवर्तन होते हैं, इसके बारे में आगे हम डिटेल से पढ़ेंगे। तो आगे देखते हैं ये सब क्या होती हैं, ये सब हमारी रासायनिक परिवर्तन कहलाते हैं, ठीक है। जैसे कि दूध का फटना, जंग लगना, किण्वन, दहन, संश्लेषण, परमाणु विस्फोट, ये सब हमारे केमिकल रिएक्शन होते हैं, रासायनिक परिवर्तन। उसके बाद हम जानने वाले हैं केमिकल रिएक्शन। केमिकल रिएक्शन क्या होता है, तो इस टॉपिक को ध्यानपूर्वक समझिएगा, ठीक है, केमिकल रिएक्शन के बारे में। तो वह अभिक्रिया जिसमें एक या एक से अधिक पदार्थ परस्पर अभिक्रिया करके पुनः या व्यवस्थित होकर एक नए पदार्थ का निर्माण करते हैं, तो क्या है, एवं निर्मित पदार्थ के भौतिक एवं रासायनिक गुण मूल पदार्थों से भिन्न होते हैं, तो क्या कहलाते हैं, तो ये हमारा रासायनिक अभिक्रिया कहलाता है। सिंपली से यही इसका डिफिनीशन होगा, वह रासायनिक वह अभिक्रिया जिसमें एक या एक से अधिक पदार्थ परस्पर मिलकर पुनः एक नए पदार्थ का निर्माण करते हैं, तो ये हमारा क्या कहलाता है, रासायनिक अभिक्रिया कहलाता है। तो ये हो जाएगा इसका डिफिनीशन, ठीक है। तो इसके उदाहरण देख सकते हैं आप, जैसे कि यहाँ पे एक उदाहरण दिया गया है, मैग्नीशियम धातु को वायु में जलाने पर मैग्नीशियम ऑक्साइड का सफ़ेद चूर्ण प्राप्त होता है, ठीक है। आपने मैग्नीशियम देखा होगा, मैग्नीशियम का एक रिबन आता है, जब उसे हम वायु की उपस्थिति में उसे जलाते हैं तो क्या होता है, हमें एक सफ़ेद चूर्ण प्राप्त होता है, ठीक है। जैसे इसमें देख सकते हैं, जिसके भौतिक एवं रासायनिक गुण मैग्नीशियम धातु के गुणों से भिन्न, स्वतंत्रता भिन्न होते हैं, ठीक है। जैसे कि ये रिएक्शन है हमारे पास, ये देख सकते हैं, ये, ये जो ये है जो टू एम जी, इसे क्या कहते हैं, मैग्नीशियम, और ये हमारा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के टू और मैग्नीशियम के भी टू, यहाँ पे कितने हैं, चार। तो इसे हम क्या पढ़ेंगे, magnesium plus oxide, magnesium oxide ये हमारा क्या हो गया, अभिकारक, इसे अभिकारक कहेंगे, और इससे जो इन दोनों के मिलने से जो बनेगा उसे हम कहेंगे उत्पाद, ठीक है। तो जैसे कि मैग्नीशियम और प्लस ऑक्साइड हमारा मिला है तो हमें मिलता है यहाँ पे मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है, ये हमारा उत्पाद है। पहले ये एक तत्व था, जैसे कि ये, ये मैग्नीशियम अलग था और ऑक्सीजन अलग था, जब इसको मिलाया गया और यहाँ पे हीट के वायु की उपस्थिति में ऑक्सीजन के प्रेजेंटी में जब इसे हम बर्न करते हैं, जलाया गया, तो हमें यहाँ पे मैग्नीशियम ऑक्साइड का ऑक्साइड हमें ये एलिमेंट्स प्राप्त होता है, हमारे हमारे उत्पाद प्राप्त होता है। तो ये अभिकारक और उत्पाद में आप अंतर समझ गए होंगे सिंपली। तो अब चलते हैं आगे तरफ।
अब ये देख सकते हैं एक हेडिंग हमारा रासायनिक अभिक्रिया की पहचान। हम रासायनिक अभिक्रिया की पहचान कैसे कर सकते हैं? जैसे कि हमने देखा भौतिक परिवर्तन, उसी प्रकार हम रासायनिक अभिक्रिया को कैसे पहचान कर सकते हैं। तो यहाँ पे दिया है एक रासायनिक अभिक्रिया को निम्नलिखित निम्न प्रेक्षणों द्वारा पहचाना जा सकता है। तो ये कुछ निम्न प्रेक्षण है, ठीक है, इनके द्वारा हम रासायनिक अभिक्रिया को पहचान सकते हैं। जैसे पहला है अवस्था में परिवर्तन, ठीक है, अवस्था में परिवर्तन, अवस्था में परिवर्तन जैसे कि हम जानते हैं जो हमारा जल होता है, वाटर होता है, वो क्या लिक्विड फॉर्म में होता है, तरल अवस्था में होता है, ठीक है, लिक्विड फॉर्म में होता है। तो क्या करता है, हम उसे जब फ्रिज में रखते हैं तो क्या होता है, वो हमारा लिक्विड से सॉलिड में बदल बदल जाता है, लिक्विड से सॉलिड स्टेट में चेंज हो जाता है। तो ये क्या हो गया, उसकी अवस्था में परिवर्तन हुआ। पहले एक एक जल को हम रख रख देंगे एक मग्गे में तो उसके कोई आकार नहीं है, उसको जहाँ रखेंगे उस मग का वो आकार लेगा, उस आकृति का बन जाएगा। परंतु अब वही अगर एक बर्फ़ को रख देंगे, एक बर्फ़ को हम रख देंगे कहीं, तो उसका जो जिस अवस्था में उसको बर्फ़ बनाया होगा उसी अवस्था में रहेगा, फिर धीरे धीरे पिघलेगा, तो क्या हो जाएगा, ये हमारा अवस्था में परिवर्तन हो जाएगा। उसके बाद हमारा दूसरा रंग में परिवर्तन, रंग में भी परिवर्तन हो सकता है। और हमारा तीसरा है गैस का निकलना, ठीक है, और चौथा है ताप में परिवर्तन इसी प्रकार, और अवक्षेपण का निर्माण। तो ये जो ऑप्शन है ये पांचों, इनके इनके प्रेक्षणों द्वारा हम क्या पहचान सकते हैं, इन प्रेक्षणों के द्वारा हम ही रासायनिक अभिक्रिया की पहचान कर सकते हैं, हाँ कि ये रासायनिक अभिक्रिया इस यहाँ हो रहा है। उसके बाद हमारा अगला टॉपिक है रासायनिक समीकरण। रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं, केमिकल इक्वेशन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सारे बेसिक चीज़ें हैं। जब आप अगली क्लास में जाएंगे तो आपको यही चीज़ें आपको डीप में मिलेगी, ठीक है। तो इसको आप अपने बेसिक को अपने मजबूत रखिए। आप जब आपका बेसिक और बेसिक चीज़ कंप्लीट रहेगा तो आपकी पढ़ने में भी अच्छा लगेगा, आपको समझ में भी आएगा। अगर आपका बेसिक सही नहीं हुआ तो आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो इसलिए इन सब बातों को ध्यान दीजिएगा और एक एक टॉपिक को सही से समझिएगा। तो हम देखते हैं अब रासायनिक समीकरण क्या होता है, केमिकल इक्वेशन, ठीक है। तो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया का उनमें भाग लेने वाले पदार्थ, जैसे पदार्थों पदार्थों में से कुछ भी आ सकता है, ऑक्सीजन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, मैग्नीशियम हो गया, सोडियम हो गया, ये सब क्या है, हमारे तत्व हैं, ठीक है। तो इसमें भाग लेने वाले पदार्थों जैसे कि अभिकारक या उत्पाद, ठीक है, दोनों हो सकते हैं, अभिकारक या उत्पाद दोनों हो सकते हैं, क्योंकि दोनों क्या है, एक पदार्थ ही है, ठीक है, एक केमिकल तत्व ही है, ठीक है। तो क्या कहता है, किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थों के प्रतीकों पदार्थों के प्रतीकों एवं सूत्रों के माध्यम से संक्षिप्त प्रदर्शन, संक्षिप्त प्रदर्शन ही रासायनिक समीकरण कहलाता है, ठीक है। तो हम कोई भी अभिक्रिया करा रहे हैं, ठीक है, जब हम कोई भी अभिक्रिया करा रहे हैं, ठीक है, तो उसमें जो उसमें जो भाग लेने वाले जो पदार्थ होते हैं, ठीक है, उनको उनके प्रतीकों द्वारा, उस पदार्थ को उसके प्रतीक द्वारा तथा उनके सूत्रों के माध्यम से जब उसको प्रदर्शित करते हैं तो उसे क्या कहते हैं हम, रासायनिक समीकरण कहते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने ऊपर देखा था, हमने एक है हमारा ये ये हमारा एक इक्वेशन था, ठीक है, समीकरण ये अभिक्रिया है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप ये क्या है, मैग्नीशियम एक पदार्थ है, ठीक है, मैग्नीशियम एक पदार्थ है और ऑक्सीजन भी एक पदार्थ है, ठीक है। तो ये मैग्नीशियम का ये सिंबल हो गया, सूत्र हो गया, ठीक है, मैग्नीशियम का ये सूत्र हो गया, ये ऑक्सीजन का सूत्र हो गया, ठीक है। तो ये मैग्नीशियम और ऑक्सीजन का सूत्र है क्या है, ये तत्व थे, तो इसको ऐसे डिनोट किया गया और इसको एक तीर के माध्यम से यहाँ प्रदर्शित किया गया, इसमें उत्पाद बना, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, तो यही हमारा है रासायनिक समीकरण, ठीक है। इसी को ही हम क्या कहेंगे, रासायनिक समीकरण। इसमें ये अभिकारक है और ये उत्पाद है, ठीक है। तो यही यहाँ पे यहाँ पे क्या है ना, इसका इसका परिभाषा सिंपली ये होगा, किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थों को उनके प्रतीकों एवं सूत्रों के माध्यम से प्रदर्शित करना ही रासायनिक समीकरण कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आगे देखते हैं, रासायनिक अभिक्रिया में प्रयुक्त पदार्थ अभिकारक या क्रियाकारक, ठीक है, अभिकारक अभिकारक हैं या क्रियाकारक हैं, दोनों सेम ही होगा, ठीक है। अभिकारक या क्रियाकारक तथा उत्पन्न होने वाले पदार्थ उत्पाद प्रोडक्ट कहलाते हैं, ठीक है। तो जो हमने ऊपर देखा तो ये क्या है, ये अभिकारक हैं और इनसे, तो ये क्या है हमारा, ये है अभिकारक और ये हमारा है उत्पाद, ठीक है। तो यहाँ पे यही क्या है ना, कहा गया है रासायनिक अभिक्रिया में प्रयुक्त पदार्थ, मतलब जो उसमें उपस्थित पदार्थ को अभिकारक या क्रियाकारक तथा उत्पन्न होने वाले पदार्थ को उत्पाद कहते हैं, ठीक है। तो ये हम समझ गए अभिकारक और उत्पाद के बारे में। तो यहाँ पे अगला उदाहरण है हमारा, उदाहरण के लिए मेथेन सी एच, ठीक है, ये मेथेन का केमिकल सूत्र हो गया, ठीक है। वायु ऑक्सीजन के अधिक के दहन करने पर carbon dioxide C O two, carbon dioxide का सूत्र क्या होता है, C O two, carbon dioxide तथा जल बनते हैं। इस अभिक्रिया में रासायनिक समीकरण द्वारा निम्न व्यक्त किया जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर दिया ये मेथेन हो गया, ये क्या है, ये गैस अवस्था में है, ठीक है। ये ऑक्सीजन हो गया, ये भी क्या है, ये भी गैस अवस्था में। कार्बन डाइऑक्साइड ये भी गैस अवस्था में है, और ये रहा हमारा जल। तो ये क्या हो गया है, ये हमारा हो गया हमारे रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण हो गया, ठीक है। जब क्या होगा, जब जब मीथेन तथा जल को, ठीक है, जब मीथेन तथा जल को अभिक्रिया कराएंगे वायु की उपस्थिति में तो क्या होगा, हमारा कार्बन डाइऑक्साइड और हमारा जल प्राप्त होगा। तो यहाँ पे आ गए हैं मीथेन ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड का जल उपयुक्त अभिक्रिया में मीथेन तथा ऑक्सीजन अभिकारक तथा कार्बन डाइऑक्साइड क्या हो गया, हमारा उत्पाद हो गया, ठीक है, तथा जल हमारा भी उत्पाद हो गया, ठीक है। जैसे कि ये, ये तो जो हमारा ये था मीथेन, ये क्या था हमारा अभिकारक, और ऑक्सीजन भी हमारा अभिकारक था, ठीक है। जब इन दोनों के रिएक्शन होने के पश्चात जो हमारा जो प्रोडक्ट बना है उसे क्या कहेंगे, उत्पाद। तो इसमें क्या है, ये कार्बन डाइऑक्साइड इसमें उत्पाद है और इसमें ऑक्सीजन भी क्या है हमारा उत्पाद है। तो अगला हमारा टॉपिक आता है रासायनिक समीकरण लिखने की विधि, ठीक है। रासायनिक समीकरण के लिखने की विधि देखिए, ये भी बहुत सिंपल है, ठीक है। तो जैसे कि हम ऊपर समीकरण देखते हैं उसको किस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे दिया गया है, किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को रासायनिक समीकरण में परिवर्तन परिवर्तित करने के लिए निम्नलिखित तथ्यों की जानकारी आवश्यक है, ठीक है। तो किसी भी रासायनिक समीकरण को लिखने के लिए हम, हमें ये निम्नलिखित तथ्य की जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। तो पहला है, अभिक्रिया में भाग लेने वाले सभी क्रियाकारकों उत्पादकों के अणुसूत्र तथा प्रतीक, अणुसूत्र या प्रतीक ज्ञात होने चाहिए, ठीक है। तो मैंने आपको चैप्टर पढ़ाने से पहले स्टार्ट बताया था मैंने कि आपको इन सबको जो, जो हमारे भाग लेना जो भी तत्व हैं उनके अणुसूत्र, प्रतीक, ठीक है, परमाणु भार, हमें सभी ये पता होना चाहिए, तभी हमारा एक रासायनिक समीकरण तैयार होगा, ठीक है। उसके बाद हमारा दूसरा इसमें मुख्य पॉइंट्स हैं, रासायनिक समीकरण में पदार्थ सदैव उनके आणविक रूप में लिखे जाते हैं, ठीक है, आणविक रूप में लिखे जाते हैं। जैसे उदाहरण के लिए hydrogen, oxygen, nitrogen, bromine, iodine, chlorine आदि को क्रमशः, जैसे कि ये ऑक्सीजन हो गया, ये हमारा नाइट्रोजन हो गया, ये ब्रोमीन हो गया, ठीक है, आयोडीन हो गया, क्लोरीन हो गया, ठीक है। ये सब क्या है, इनके आणविक रूप है, ठीक है, प्रतीक है, ये सभी तत्वों के क्या है, प्रतीक है। तो इसे निम्नलिखित सूत्र द्वारा से लिखा जाता है। उसके बाद हमारा तीसरा पॉइंट है, एक परमाणु तत्वों को रासायनिक समीकरण में उनके प्रतीकों द्वारा दर्शाया जा, जाता है, ठीक है। जैसे कि सोडियम को Na से दर्शाया जाता है, पोटेशियम को K से दर्शाया जाता है, मैग्नीशियम को Mg से दर्शाया जाता है, जिंक को Zn से दर्शाया जाता है, आयरन को Fe से दर्शाया जाता है, कॉपर को Cu से दर्शाया जाता है, ठीक है। ये सब क्या है हमारे, इन सभी को हम प्रतीकों द्वारा, संकेतों द्वारा क्या करते हैं, हमें इन तत्वों को दर्शाते हैं, ठीक है।
अगला हमारा पॉइंट है रासायनिक समीकरण का महत्व। अब रासायनिक समीकरण का क्या महत्व है, तो यहाँ पे पॉइंट्स है, एक संतुलित समीकरण रासायनिक समीकरण को से हमें निम्नलिखित तत्वों की जानकारी प्राप्त होती है, ठीक है। जब आपके पास एक संतुलित समीकरण होगा तो हमें निम्नलिखित ये जो तत्व हैं, ठीक है, तथ्य हैं जिनकी जानकारी हमें प्राप्त होगी। तो पहला है हमारा कोई भी रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक समीकरण रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले, लेने वाले अभिकारक एवं क्रिया अभिक्रिया के पश्चात उत्पाद पदार्थ उत्पाद के संदर्भ में जानकारी देती है, ठीक है। जब कोई भी रासायनिक अभिक्रिया होगा, ठीक है, तो अभिकारक एवं उसके उत्पाद अभिक्रिया के पश्चात, ठीक है, अभिक्रिया के पश्चात जो भी हमारा उत्पाद प्राप्त होगा उसकी हमें जानकारी मिलती है। तो ये एक महत्व हो गया। दूसरा है, इससे अभिकारक एवं उत्पाद के अणुओं में परमाणु के संगठन की व्यवस्था का पता चलता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, अभिकारक एवं उत्पाद के अणुओं में परमाणुओं के संगठन की व्यवस्था का पता चलता है कि एक परमाणु रिएक्शन होता है तो क्या होता है, कुछ उसमें परमाणु का भी लॉस होता है, गेन होता है, ठीक है। तो यही यहाँ पर कहा गया है, उसमें परमाणु के जो संगठन होते हैं उनकी व्यवस्था की भी जानकारी हमें प्राप्त होती है। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, इससे अणुओं की संख्याओं एवं द्रव्यमान के आपेक्षिक अनुपात भी ज्ञात होता है, ठीक है। तो जो हमारा जो रासायनिक अभिक्रिया होता है, ठीक है, रासायनिक जो समीकरण होता है वो हमें इक्वल रहता है, ठीक है। जितना इधर उत्पाद बना है, जितना इधर अभिकारक है, अभिकारक का जितना द्रव्यमान संख्या है, ठीक है, और उसका जो उत्पाद है उसका भी जो द्रव्यमान संख्या है, दोनों का सेम होता है, ठीक है। तो ये है रासायनिक समीकरण, संतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं, ठीक है। जब दोनों का जब द्रव्यमान संख्या समान होगा तो जो हमारा जो इक्वेशन होगा उसे क्या कहेंगे हम, रासायनिक संतुलित रासायनिक समीकरण, ठीक है। तो इसमें हमारा अगला पॉइंट है चौथा नंबर, रासायनिक अभिक्रिया से अभिक्रिया की प्रकृति का पता चलता है, ठीक है, कि अभिक्रिया की क्या प्रकृति है, ठीक है। अगला इसमें पांचवा पॉइंट, रासायनिक समीकरण द्वारा रासायनिक अभिक्रिया में प्रयुक्त एवं निर्मित गैसीय पदार्थों के आयतन ज्ञात हो जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक नोट्स दिया गया है एनटीपी, ठीक है, एनटीपी पर एक मोल गैस का आयतन बाईस दशमलव चार लीटर होता है, ठीक है। अगला हमारा पॉइंट है रासायनिक समीकरण की सीमाएं, ठीक है, limitation of limitation of chemical equation, ठीक है। जो हमारे रासायनिक समीकरण होते हैं, ठीक है, उनकी सीमाएं कहाँ कहाँ तक है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे बहुत सारे पॉइंट्स दिए गए हैं, तो इन पॉइंट्सों को ध्यानपूर्वक समझिए, जल्द से ज़्यादा समझने का प्रयास कीजिए, ठीक है। तो आगे देखते हैं, यद्यपि रासायनिक समीकरण से बहुत सी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है, परंतु यह निम्नलिखित को स्पष्ट करने में असमर्थ रही है, ठीक है। जैसे रासायनिक समीकरण है, इससे बहुत सारी जानकारियाँ प्राप्त होती है जो, लेकिन कुछ निम्न तर्क हैं, पॉइंट्स हैं, जिनको ये रासायनिक समीकरण बताने में असमर्थ, तो ये भी हमें जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए इसको एक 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 पॉइंट्स को समझते हैं। तो इसमें पहला पॉइंट्स है, इससे अभिकारकों एवं उत्पादकों की भौतिक अवस्था के संबंध में कोई भी जानकारी प्राप्त, ठीक है। इसके बाद अगला पॉइंट है हमारा, इससे अभिक्रिया के उत्पन्न होने के लिए प्रयुक्त ताप, दाब एवं उत्प्रेरक आदि की जानकारी नहीं मिलती है, ठीक है। अगला पॉइंट है, इससे अभिक्रिया के वेग एवं अभिकारक तथा उत्पादों के सांद्रण का ज्ञान नहीं होता है, ठीक है। इससे अभिक्रिया में प्रयुक्त माध्यमिक पदों की जानकारी नहीं मिलती है, ठीक है। इससे अभिक्रिया में मुक्त या प्रयुक्त होने वाले ऊर्जा, ठीक है, जैसे किसी कोई भी अभिक्रिया होता है तो उसमें कभी-कभी हीट की आवश्यकता होती है, ठीक है, किसी को आ, किसी को ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, ऑक्सीजन के प्रेजेंट में ही वो अभिक्रिया संपन्न हो जाएगा, ठीक है। किसी को लाइट की आवश्यकता होती है, किसी को हीट की आवश्यकता होती है, ठीक है। तब वो हमारे वो क्या वो एक उत्प्रेरक के रूप में कार्य करते हैं। उत्प्रेरक के बारे में आप अगली क्लास में पढ़ेंगे, जब आप टेंथ में इलेवेंथ में जाएंगे, इलेवेंथ ट्वेल्थ में जाएंगे, तब आपको उत्प्रेरक के बारे में पता चलेगा, ठीक है। तो वो हम आगे पढ़ेंगे। तो उत्प्रेरक ये जान लीजिए ना, उत्प्रेरक जान लीजिए, जैसे कि हम कोई कोई दवा बोले, ठीक है, जैसे कि उत्प्रेरक क्या करता है, उत, उसको उस, उसको प्रेरक करता है, उसे उस अभिक्रिया को होने के लिए उसे प्रेरक करता है, उसे प्रेरणा देता है, ठीक है। तो यही होता है सिंपली उत्प्रेरक। तो हमने इस अभिक्रिया में मुक्त या प्रयुक्त होने वाली ऊर्जाओं जैसे प्रकाश, ध्वनि, उष्मा आदि के संबंध में कोई भी जानकारी प्राप्त नहीं होती है, ठीक है। अगला है, इससे अभिक्रिया के पूर्ण होने में लगे समय के संबंध में कोई भी जानकारी प्राप्त नहीं, जानकारी नहीं मिलती है, ठीक है। इसमें यह भी ज्ञात नहीं होता कि अभिक्रिया उत्क्रमणीय है, अर्थात अग्र या पश्च दोनों दिशाओं में होती हैं, या अनुत्क्रमणीय है, अर्थात केवल अग्र दिशा में होती है। अनुत्क्रमणीय और उत्क्रमणीय आपको समझ में आ गया होगा। जैसे कि कुछ चीज़ें होती हैं, ठीक है, जैसे कि कुछ चीज़ें होती हैं, जैसे कि मान लीजिए हमारा पेट्रोल होता है, ठीक है, पेट्रोल को हम एक बार यूज कर लेते हैं, फिर इसको पुनः यूज नहीं कर पाते हैं, ठीक है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, अनुत्क्रमणीय हो जाएगा, ठीक है। उसको फिर से हम उत्क्रमणीय, उसको फिर से हम उत्पन्न नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा अनुत्क्रमणीय। कुछ ऐसे चीज़ें होती है जिसे फिर से हम पुनः उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हमारा ऐसे बहुत सी चीज़ें जिसे हम पुनः रीजनरेट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि हवा, जैसे कि जल हो गया हमारा, जल को हम बर्फ़ में बदल देंगे, ठीक है, या बर्फ़ को जल में बदल देंगे, तो इससे हमारे हमारे जो जो हमारे जो जल हैं उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, ठीक है, उसकी अवस्था में परिवर्तन होगा, ठीक है, वो उत्क्रमणीय है, उसे पुनः हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि नाले होते हैं, गंदे पानी होते हैं, उसको क्या करते हैं, उसे उसको फिल्टर करते हैं, तो क्या करते हैं, उसको फिर रीयूज लाते हैं, तो फिर से पुनः प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो क्या हो गया, इसे कहेंगे उत्क्रमणीय। तो यही है। तो इसमें ये लास्ट पॉइंट है सातवां, कि इससे यह भी ज्ञात नहीं होता कि अभिक्रिया उत्क्रमणीय है अर्थात या अनुत्क्रमणीय है, केवल अग्र दिशा में है, ठीक है। तो ये थे हमारे कुछ मुख्य पॉइंट्स, ठीक है। तो हम अगले पॉइंट्स तरफ बढ़ते हैं, रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार। अब हम जानते हैं रासायनिक अभिक्रिया कई प्रकार के होते हैं, ठीक है। रासायनिक अभिक्रिया भी कई प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पे हम एक एक पॉइंट्स को, एक एक टाइप को हम डिटेल में पढ़ेंगे उसके एग्जाम्पल के साथ, ठीक है। तो रासायनिक अभिक्रिया विभिन्न प्रकार की होती हैं, यद्यपि ये परस्पर भिन्न भिन्न होती हैं, परंतु एक अभिक्रिया एक विशिष्ट गुण के आधार पर ही कुछ अन्य अभिक्रियाओं के समानता दर्शा दर्शा सकती है। इस गुण के आधार पर ही हम इन सभी अभिक्रियाओं को एक वर्ग विशेष में रखा जाता है, ठीक है। अतः किसी विशेष गुण के आधार पर रासायनिक अभिक्रियाओं को निम्नलिखित प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है, ठीक है। तो इनके कुछ विशेष कुछ विशेष गुण के आधार पर हम इनको हम इतने भागों में इसको डिवाइड किए हैं, ठीक है। तो ये है कुछ प्रकार। तो जो हमारा पहला है वह है संयोजन अभिक्रिया, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। संयोज, संयोग का मतलब समझते हैं जैसे कि जुड़ना, संयोग होना, मिलना, कम कंबाइंड होना। तो यहाँ पे क्या लिखा है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन, संयोजन अभिक्रिया। तो इसके मतलब से आप ये समझ गए होंगे कॉम्बिनेशन मतलब किसी चीज़ का जुड़ना होगा, ठीक है। तो यही है, तो बहुत सिंपल है ये भी। तो वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ या तत्व संयोग करके, ठीक है, एकल उत्पाद, एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं। एकल मतलब एक उत्पाद, एक उत्पाद का निर्माण करते हैं, तो, तो ये क्या कहलाता है हमारा संयोजन अभिक्रिया कहलाता है, ठीक है। वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक तत्व का निर्माण करते हैं, ठीक है, तो हमारा क्या कहलाता है, संयोजन अभिक्रिया कहलाता है, ठीक है। इन अभिक्रियाओं में कोई भी सह उत्पाद बाय प्रोडक्ट नहीं बनता है, ठीक है। सह उत्पाद मतलब एक, मतलब एक्स्ट्रा कोई उत्पाद नहीं बनता है, ठीक है। इसमें सिर्फ सिंगल उत्पाद, सिंगल प्रोडक्ट बनता है, ठीक है।
तो जैसे कि हमारा नीचे एग्जाम्पल दिया गया है, यहाँ पे एग्जाम्पल इसमें यहाँ पे दिया अमोनिया NH3 ammonia और hydrogen, hydrogen chloride HCl दोनों को गैसीय अवस्था यौगिक है, ठीक है, गैसीय यौगिक है। संपर्क में आने पर इनकी परस्पर क्रिया से ammonium chloride N S ammonium chloride का सफ़ेद धुंधला प्राप्त होता है, सफ़ेद धुआं प्राप्त होता है, ठीक है। तो जैसे कि ये अमोनिया है, NH3 ammonia का सूत्र होता है और HCl hydrogen chloride के सूत्र होता है, ठीक है। जब इन इन दोनों को जब अभिक्रिया कराते हैं, ठीक है, तो हमारा क्या बनता है, ammonium chloride NH4Cl, ठीक है, अमोनियम क्लोराइड बनता है। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो गया अभिकारक और ये हमारा हो गया उत्पाद, ठीक है। तो इस अभिक्रिया में सिर्फ यही बताया गया है तो कि जब दो या दो से अधिक पदार्थ संयोग करके या मिल करके या अभिक्रिया करके एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं तो हमारा ये अभिक्रिया संयोजन अभिक्रिया कहलाता है और इसमें कोई सब प्रोडक्ट नहीं बनता है, ठीक है। तो यहीं पे आप ये एग्जाम्पल दिया गया है, जैसे कि अमोनिया और HCl की जब अभिक्रिया होती है तो सिर्फ एक उत्पाद बनता है, अमोनियम क्लोराइड NH4Cl। तो ये था हमारा संयोजन अभिक्रिया। ये कभी-कभी पेपरों में परिभाषा के रूप में दो नंबर में पूछ लिया जाता है। तो इसके एग्जाम्पल को आप याद कीजिएगा और समझिएगा, ठीक है। तो हम चलते हैं इसके अगले टाइप की तरफ। तो यहाँ पे एक और एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। तो जैसे कि आप दूसरा एग्जाम्पल है carb carbo sorry carbon monoxide CO, carbon monoxide और क्लोरीन Cl2, ठीक है। कार्बन मोनोऑक्साइड और क्लोरीन से जब अभिक्रिया कराते हैं क्या, तो हमारा कार्बोनिल क्लोराइड, ठीक है, कार्बोनिल क्लोराइड या इसे फाइजीन भी कहते हैं, ठीक है, COCl नामक विषैले गैस बनती है, ठीक है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड और क्लोरीन, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं ये है कार्बन, ये गैस स्टेज में है और ये, ये भी दोनों गैस स्टेज में है। जब इन दोनों की अभिक्रिया कराते हैं, ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड और क्लोरीन की, तो हमारा क्या प्राप्त होता है, कार्बोनिल क्लोराइड या फाइजीन। तो ये क्या होता है, एक ये फाइजीन एक विषैला गैस होता है, ठीक है, ठीक है। तो ये हमारा ये हमारा हो गया संयोजन अभिक्रिया का एग्जाम्पल नंबर टू। तो एक और एग्जाम्पल है यहाँ पे कोयले का दहन, ठीक है। जैसे कि जब हम कोई कार्बन, कार्बन क्या होता है, सॉलिड स्टेट में भी होता है, ठीक है, और यहाँ पे है ऑक्सीजन। जब कार्बन और ऑक्सीजन की अभिक्रिया कराते हैं, ठीक है, तो हमारा क्या प्राप्त होता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्राप्त होता है, ठीक है। जैसे कि कोयले को हम जलाते हैं ऑक्सीजन की उपस्थिति में तो क्या होता है, तो उससे क्या उत्पन्न होता है, इससे धुआं उत्पन्न होता है, कार्बन डाइऑक्साइड, उसे क्या कहते हैं, उसी को ही हम कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं। तो ये था हमारा संयोजन अभिक्रिया कुछ उदाहरण। तो इन सब में भी देख सकते हैं आप सह उत्पाद नहीं बनता है, केवल इसमें सिंगल ही उत्पाद बनता है हमारा, ठीक है। उसके बाद हमारा दूसरा, हमारा जो अभिक्रिया है, जो अभिक्रिया का प्रकार है वो है वियोजन अभिक्रिया, डीकम्पोजिशन रिएक्शन, ठीक है। तो इसमें देखते हैं इसकी परिभाषा को। वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें यौगिक बाह्य कारकों के प्रभाव द्वारा अपने ही अवयव तत्वों या लघु यौगिकों में अपघटित हो जाता है, वियोजन अभिक्रिया कहलाता है, ठीक है। वियोजन, वियोजन मतलब वियोग, अलग होना, ठीक है, वियोग होना, ठीक है। तो यहाँ पे उसका यही मतलब है, वियोग अलग होना। तो क्या होता है इस अभिक्रिया में, क्या होता है इस अभिक्रिया में किसी बाह्य प्रभाव के कारण, जब किसी तत्व के बाह्य प्रभाव के कारण उसके अपने ही तत्वों में क्या होते हैं, विखंडित हो जाते हैं, विघटित हो जाते हैं, तो इस अभिक्रिया को वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। जैसे कि वे अभिक्रियाएं ऊष्मा, प्रकाश, विद्युत प्रभाव द्वारा उत्पन्न होते हैं, ठीक है। तो इस अभिक्रिया में हो, होने के लिए क्या ऊष्मा भी, ऊष्मा के भी प्रभाव से हो सकता है, प्रकाश के प्रभाव से हो सकता है, विद्युत धारा के द्वारा भी परिवर्तन हो सकता है, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर दिया गया है, इन अभिक्रियाओं में अभिक्रिया के कारण ऊष्मा, विद्युत प्रभाव, प्रकाश को, प्रकाश को हटा देने पर भी कोई मूल पदार्थ प्राप्त नहीं होता है, अर्थात ये अभिक्रियाएं अनुत्क्रमणीय होती हैं और वियोजन अभिक्रिया निम्नलिखित तीन प्रकार की होती है। तो ये जो हमारे वियोजन अभिक्रिया होती है ये भी तीन प्रकार की होती है। तो इसमें जो पहला है वो है
ऊष्मीय अपघटन, ठीक है, ऊष्मीय अपघटन, थर्मल डिकम्पोजिशन। तो वो रासायनिक अभिक्रिया जिसमें यौगिक ऊष्मा द्वारा दो या दो से अधिक सरल पदार्थों में विघटित हो जाता है, ऊष्मीय अपघटन कहलाता है। तो सो फ्रेंड्स, इस अभिक्रिया में क्या हो जाता है, कोई भी पदार्थ है, ठीक है, वो ऊष्मा के कारण, ठीक है, हीट के कारण क्या होता है, वो दो या दो से अधिक अपने सरल पदार्थों में अपघटित हो जाता है। सरल पदार्थ मतलब बेसिक, ठीक है, मान जैसे कि शरबत हो गया और चीनी हो गया, चीनी और पानी क्या हो जाएगा हमारा सरल पदार्थ हो गया, हो जाएगा, ठीक है। और हमारा जो शरबत हो जाएगा वो जटिल पदार्थ होगा, ठीक है, क्योंकि ये क्या होता है, चीनी और चीनी और पानी के मिलने से क्या होगा, एक हमारा नया पदार्थ बनेगा, वो क्या होगा, शरबत, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा सरल पदार्थ। तो यही यहाँ पे कहा गया है, जब दो या दो से अधिक पदार्थ, ठीक है, ऊष्मा के कारण क्या हो गया, दो या दो से अधिक पदार्थों में अपघटित हो जाएंगे, बिखर जाएंगे, टूट जाएंगे, तो ये क्या कहा जाएगा, ऊष्मा अपघटन कहा जाएगा। किसके कारण, ऊष्मा के कारण। तो यहाँ पे उदाहरण दिया गया है कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट तो कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म करने पर यह कैल्शियम ऑक्साइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड में अपघटित हो जाता है, ठीक है। जैसा कि ये कैल्शियम कार्बोनेट है, ठीक है, ये है कैल्शियम कार्बोनेट, ये सॉलिड स्टेज में है, ठीक है। जब इसको हीट दिया गया है, ठीक है, जब इसको जब इसको हीट दिया गया है तो क्या हो गया है, ये कैल्शियम ऑक्साइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तन हो गया है। ये पहले क्या था, सिर्फ एक ही तत्व था कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। जब इसको हीट दिया गया है, ठीक है, जब इसको हीट दिया गया है तो अपने दो सरल कार्बन पदार्थों में अपघटित हो गया है। इसी इक्वेशन को आप अगर इसी इक्वेशन को आप उल्टा कर देंगे तो जो हमारा ये जो इक्वेशन होगा बिल्कुल सही होगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन को जब अभिक्रिया कराएंगे तो हमारा क्या प्राप्त होगा, कैल्शियम कार्बोनेट ही हमारा प्राप्त होगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये इनके हो गए सरल पदार्थ और ये हो गया इसका जटिल पदार्थ, ठीक है। तो जब ये जटिल पदार्थ को किसी बाह्य कारक जैसे कि उष्मा हीट देने पर क्या हो गया, ये हीट देने पर ये अपने दो सरल तत्वों में टूट गया, ठीक है, जैसे कि कैल्शियम ऑक्साइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो ये अपने दो सरल तत्वों में टूट गया। तो इसी अभिक्रिया को क्या कहेंगे, उष्मीय अपघटन। क्योंकि क्यों हुआ है, क्योंकि ये उष्मा के कारण हुआ, इसलिए इसे उष्मीय अपघटन कहेंगे। अपघटन का मतलब जानते हैं आप, डीकम्पोजिशन, ठीक है। जब कोई भी चीज सड़ता है तो उसे क्या होता है, उसे इसे डीकम्पोजिशन कहते हैं, ठीक है। तो आगे इसमें दिया गया है, इस अभिक्रिया का प्रयोग विभिन्न उद्योगों जैसे सीमेंट उद्योग आदि में उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो जो ये अभिक्रिया है, ठीक है, इसी अभिक्रिया के द्वारा क्या बनता है, हमारा सीमेंट बनता है। उसके बाद हमारा दूसरा हमारा एग्जाम्पल है फेरस सल्फेट को गर्म करने पर यह फेरिक ऑक्साइड तथा सल्फर डाइऑक्साइड तथा सल्फर ट्राईऑक्साइड में अपघटित हो जाता है, ठीक है। तो ये फेरस सल्फेट, एक फेरस सल्फेट आता है, ठीक है, उसको जब हम गर्म करते हैं तो क्या होता है, वो फेरिक ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड तथा सल्फर ट्राईऑक्साइड में अपघटित हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा तीसरा है प्रकाश अपघटन, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ दूसरा इसका टाइप है प्रकाश अपघटन। तो इस अभिक्रिया में क्या होगा, किसी भी तत्व को जब प्रकाश की उपस्थिति में करते हैं तो क्या करते हैं, अभिक्रिया कराते हैं तो क्या होता है, तो इससे जो अपघटित होगा तो उसे हम प्रकाश अपघटन कहेंगे, ठीक है। तो इसमें दिया गया जब वियोजन अभिक्रिया सूर्य के प्रकाश के द्वारा होता है तब इसे प्रकाशीय अपघटन कहलाता है। जैसे कि उदाहरण में AgCl, ठीक है, AgCl, ठीक है, सिल्वर, सिल्वर क्लोराइड को, सिल्वर क्लोराइड क्या है, सॉलिड स्टेज में है। जब सिल्वर क्लोराइड को सूर्य की, सूर्य की उपस्थिति में जब अभिक्रिया कराते हैं तो हमारा क्या बनता है, सिल्वर प्लस क्लोराइड, ठीक है।
तो ये हमारा सूर्य की उपस्थिति में हुआ, इसलिए इसे प्रकाशीय अपघटन कहेंगे, ठीक है। तो उपयुक्त अभिक्रिया का उपयोग श्वेत श्याम फोटोग्राफी में किया जाता है, क्योंकि यह सिल्वर क्लोराइड तथा ब्रोमाइड सूर्य के प्रकाश में ग्रे स्लेटी ग्रे रंग में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। तो ये हमारा क्या होता है, ये स्वयं प्रकाशीय फोटोग्राफी में इसका हम सिंपली यूज करते हैं।